हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे ALB versus FT full stats plus info, यानी कि albano vs fresh tropical के बीच जो मैच नंबर थर्ड खेला जाना है 25 जुलाई को शाम चार बजे से मैच स्टार्ट हो जाएगी। ये ECS T10 की सुपर सीरीज चल रही है। यहाँ से जो भी टीम फाइनल जीतेगी वो 2023 में ECL खेलेगी। वेन्यू जो रहेगा रोमा स्पेनासिटो क्रिकेट ग्राउंड का रहेगा रोम। अपडेट के लिए टेलीग्राम से जुड़ना ना भूलें। जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है और टॉप के कमेंट के सेक्शन में भी आपको हमारा चैनल का लिंक मिल जाएगा। आपको लिंक से ही आना है, क्योंकि आप विदाउट लिंक के आते हैं तो आप गलत चैनल में चले जाएंगे, क्योंकि हमारे नाम से बहुत सारे फेक चैनल चल रहे हैं। तो इसलिए आपको लिंक से आना है। ये हमारे फ्री चैनल से जुड़ने का यही एकमात्र जरिया है। तो बात कर ले सबसे पहले एल्बानो की, तो ये ECS 2022 में इन्होंने ECS में पार्टिसिपेट करके पाँच मैचेस खेले हैं। सबसे ज़रूरी चीज़ जो मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ कि इनके मैंने यहाँ पे लिखे हैं नोट, सेकेंड मैच फाइव ओवर का होता है, यानी कि जितने भी आप सेकंड मैचेस देखोगे, ये सारे मैचेस जो सेकंड मैचेस जो आप देखोगे ये पाँच ओवर के गेम हुए थे, बारिश के कारण पाँच ओवर का मैच हुआ था। तो ये आपको मैंने ये समझा दिया। बाकी यहाँ पे मैंने बैटिंग ऑर्डर लिख रखे हैं, यहाँ पे कितने रन बनाए हैं, यहाँ पे कितने बॉल, कितने गेंदों में कितने रन बनाए हैं, यहाँ पे दो ओवर करके एक मिनट पाँच रन तीन विकेट, और कौन कौन सा ओवर डाला है सातवां और दसवां। तो कुछ इस तरीके से मैंने लिखा है, आपको बिल्कुल समझने में आसानी होगी। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इरफान शेख की, जो कि आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में मिलेंगे, ओपन आएंगे, कभी-कभी विकेट कीपिंग भी करते हैं और छत्तीस साल इनकी एज है, सारे मैचेस में ओपन है। बिल्कुल आपके लिए जीएल में, जीएल एसएल दोनों में आप बिल्कुल इनको ट्राई करके जा सकते हैं, बहुत अच्छे प्लेयर हैं। बाकी आप, आपको मैंने पहले भी बताया था कि ये बहुत अच्छे जिस मैच में चलेंगे तो बहुत अच्छे काम करके देंगे। बात कर लें मोनूलाल की, ये भी ओपन आए हैं सारे मैच में और दो ओवर की गेंदबाजी दी है, सातवां दसवां पाँचवां सातवां दसवां, यानी कि आपको डेथ ओवर में ये गेंदबाजी देंगे तो आप समझ सकते हैं कि ये आपके लिए कितने इंपॉर्टेंट है। लगभग लगभग एक ओवर तो कन्फर्म है कि आपको डेथ में बॉलिंग देंगे ही, बाकी एक ओवर मिडिल में या तो आठवां और दसवां ओवर आपको देंगे। तो बहुत अच्छे प्लेयर है, आप बिल्कुल इनको जीएल में सीबीसी करके जा सकते हैं, बिल्कुल ये बहुत अच्छे खिलाड़ी है, तो बिल्कुल आप इनको ट्राई करते हैं कीजिएगा और सीबीसी भी ट्राई कीजिएगा। बात कर ले यहाँ से जोरावर सिंह की, जो कि सारे मैचेस में वन डाउन आए हैं, आप देख लीजिए सारे मैचेस में वन डाउन आए हैं और दो ओवर की गेंदबाजी भी किए हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। बिल्कुल आप इनको भी सी बी सी ट्राई करके जा सकते हैं जी एल एस एल दोनों में, तो बहुत अच्छी पिक है। बात कर ले सतविंदर राम की, तो ये सारे मैचेस में फोर थ्री डाउन आए हैं और एवरेज सही रिकॉर्ड है, बिल्कुल आप इनको चाहे तो छोड़ के भी जा सकते हैं। अनमोल गिल का भी राइट हैंड बैट्समैन है, चौबीस साल इनकी एज है, आप देखेंगे ये भी दो मैचेस में आए हैं फोर डाउन, बाकी मैचेस में इनको ये दो मैचेस में मौका नहीं मिला और लास्ट मैच में ये खेले नहीं थे। तो कुछ इस तरह से इन लोगों का रिकॉर्ड है। बात कर ले रविंदर सिंह की, जो कि आपको फाइव डाउन बल्लेबाजी देंगे, या तो फोर डाउन देंगे और दो मैचेस में इनको कुछ करने का मौका नहीं मिला, कुछ खास रिकॉर्ड नहीं। इनके जो मेन प्लेयर रहेंगे, ये तीन प्लेयर, ये जो तीन प्लेयर है इनके ये इंपॉर्टेंट रहेगी बल्लेबाजी से और गेंदबाजी से। और बात कर ले हरदीप सिंह की, जो कि आपको सिक्स डाउन बल्लेबाजी देंगे, सत्ताईस रन बारह गेंदों में। बाकी तीन मैचेस में इनको कुछ करने का मौका नहीं मिला है। आप देखेंगे तीन मैचेस में, बाकी एक मैच में आठ आठ रन, तो कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। बात कर ले देव चीमा की, जो कि एक इनके तरफ से मेन बॉलर के रोल में दिखेंगे, पाँचवा आठवां पाँचवा सातवां ओवर डाल रहे हैं, दो दो ओवर की गेंदबाजी दे रहे हैं, तो बहुत अच्छी पिक रहेगी ये भी, आप बिल्कुल इनको ट्राई करके जा सकते हैं। बात कर ले अजय कुमार की, जो कि मिड लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी करने आएंगे, बिल्कुल आप इनको इग्नोर करके जा सकते हैं। इनके और एक मेन बॉलर जिनकी बात करेंगे भारती बंगर की, लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है, राइट आर्म मीडियम इनकी रोल है, बीस साल एज है, तो ये भी आपको ओपनिंग गेंदबाजी करके देंगे, पहला तीसरा या तो फिर ये आपको दूसरा और चौथा ओवर करके देंगे। तो ओपनिंग गेंदबाजी करेंगे। आपको अगर सामने अच्छी बल्लेबाजी दिख रही है, अच्छी बैट्समैन है अगर, तो आप इनको छोड़ के भी जीएल में जा सकते हैं, क्योंकि सामने अगर अच्छे बल्लेबाज रहेंगे तो ये ओपनिंग गेंदबाजी कर रहे हैं तो हो सकता है विकेट ना भी मिले। बात कर ले गुरजीत सिंह की, जो कि एक ओवर आपको डेथ में डालेंगे, आप देख सकते हैं नौवां ओवर सारे मैचेस में डाले हैं। एक जो हुआ था वो तो बारिश के कारण पाँच ओवर का गेम हुआ था, तो उसमें दूसरा ओवर मिला नहीं, तो आप देखेंगे एक ओवर मिडिल में डाल रहे हैं, एक ओवर डेथ में, तो ये आपके लिए अच्छी पिक होगी। गुरजीत सिंह को आप बिल्कुल ट्राई कर सकते जा सकते हैं, दो ओवर की गेंदबाजी आपको देंगे। बात कर ले जसपाल राम की, तो कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, बस चार मैचेस में इनको खिलाया नहीं गया, लास्ट मैच में इनको खिलाया गया था जिसमें सिक्स डाउन आके दो रन छः गेंदों में किए थे। बात करें इनके तरफ एक न्यू प्लेयर ऐड हुए हैं अरसलान बासिर, जो कि इसी दो हज़ार इक्कीस में पार्टिसिपेट किए थे। आप देखेंगे तो कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, इग्नोर करके जा सकते हैं। ये न्यू ऐड हुए हैं इनके स्क्वाड में। बात कर ले जो फुल स्टेट्स है एल्बानो की, जिन जो भी प्लेयर, बहुत सारे प्लेयर हैं, स्क्वाड लंबी स्क्वाड है, तो यहाँ से आप जिस प्लेयर का रिकॉर्ड देखना चाहे, सतविंदर राम की, इरफान शेख की, जो पिछला इसी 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 दो हज़ार बाईस डोमेस्टिक, इन लोगों का रिकॉर्ड है, जोरावर सिंह का भी रिकॉर्ड है, बिल्कुल आप इन लोगों का पिछला रिकॉर्ड भी देख सकते हैं, जिसका चाहे आप देख सकते हैं। जोरावर सिंह बहुत अच्छे प्लेयर है, सारे जगह पार्टिसिपेट किए हैं, ई सी सी दो हज़ार इक्कीस, ई सी सी दो हज़ार बीस। मोनू लाल का भी आप स्टेट देख सकते हैं, जसपाल राम का भी स्टेट देख सकते हैं, अनमोल गिल का भी स्टेट देख सकते हैं, देव चीमा का भी स्टेट देख सकते हैं, अजय कुमार का भी स्टेट देख सकते हैं, भारती बंगर का भी देख सकते हैं दो हज़ार इक्कीस के मैचेस के, जसदीप सिंह जो कि अभी तक शायद खेले नहीं हैं एक भी मैच, खेलते हैं तो आप इनका स्टेट देख सकते हैं। कोई भी न्यू प्लेयर खेले आप यहाँ से स्टेट देख सकते हैं। हरदीप सिंह, प्रवीण कुमार के भी स्टेट्स अवेलेबल है, जसवीर कुमार, एहतशाम सज्जाद अगर खेले तो इनको भी आप चाहे तो देख सकते हैं। इन सारे प्लेयर का रिकॉर्ड उपलब्ध है। बाकी रविंदर सिंह जो कि उधर हाल में इसी दो हज़ार बाईस में मैच खेल चुके हैं, विजय कुमार की हाई सिलेक्शन है बट इनके स्टेट्स अवेलेबल नहीं है। अगर ये खेलते हैं बैटिंग ऑप्शन में है तो मैं इनका स्टेट्स आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, तो आपको टेलीग्राम में जुड़ना जरूरी है। बात करें इनके जो अगेंस्ट खेलेगी, जो कि इनके अगेंस्ट खेलेगी वो टीम रहेगी फ्रेश ट्रॉपिकल। इस सी दो हज़ार बाईस के सबसे पहले पाँच मैचेस इन्होंने खेले हैं, तो इनकी सबसे पहले हम बात कर लेते हैं। सारे मैचेस में जेड नकवी ओपन आए हैं और पहले पहले और दूसरे मैच में दो ओवर की गेंदबाजी किए थे। अगर ये गेंदबाजी करते हैं दोनों मैचेस में तो ये आपके लिए सीबीसी के मस्ट पिक रहेगी, बिल्कुल आप इनको जीएल में सीबीसी ट्राई कर सकते हैं, बहुत अच्छे खिलाड़ी है, आप देख सकते हैं सोलह पचास गेंदों में किए हैं तो और दो एक ओवर की गेंदबाजी किए थे, उसमें ही दो विकेट चटकाए थे। बात करें इनके तरफ से मेन जो अच्छे प्लेयर है सीबीसी ट्राई कर सकते हैं, बिल्कुल आप इनको सीबीसी ट्राई कर सकते हैं। अमीर शरीफ जो कि बैटिंग सेक्शन में मिलेंगे, अंठावन बीस छः और दो दो ओवर की गेंदबाजी करके दे रहे हैं, बिल्कुल आप इनको ट्राई करके जा सकते हैं। बात करें आसिम अली की, जो कि स्पिन बॉलिंग करेंगे और जब भी डालेंगे एक ओवर डेथ में इनका मिलेगा, स्पिनर है फिर भी डेथ में डालेंगे। अब देखेंगे तो इकतालीस चार ग्यारह ग्यारह किए हैं और दो ओवर की गेंदबाजी किए हैं एक मैच को छोड़ के, तो बहुत अच्छी पिक रहेगी, आप इनको भी सीबीसी ट्राई करके जा सकते हैं। उस टीम से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ये टीम लग रही है तो हो सकता है ये टीम जीते, तो आप इनके और इनके पास बॉलिंग ऑप्शन भी बहुत ज़्यादा है और अच्छे बॉलर भी हैं। बात करें सिकंदर अब्बास की, जो कि पहले मैच में आसिम अमीर शरीफ नहीं खेले तो ये ओपन करने आए थे, बाकी मैचेस में ये फोर से फाइव डाउन आएंगे और दो ओवर की गेंदबाजी कंफर्म देंगे, तो इनको भी आप ट्राई कर सक ट्राई करना है, ये भी अच्छे खिलाड़ी है। बात करें मोहम्मद इमरान की, बैटिंग सेक्शन इनका आप पिछला रिकॉर्ड देखेंगे तो बहुत अच्छे है, गुड गुड है। पिछला जो है दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस में ये अच्छा प्रदर्शन किया है, बट यहाँ पे भी इनको मौका मिला है, थ्री से फोर डाउन बल्लेबाजी करने आ जाएंगे। जीएल के लिए ये गेम चेंजर पिक रहेगी, बिल्कुल ये गेम चेंजर पिक रहेगी, आप बिल्कुल इनको ट्राई करके जा सकते हैं मोहम्मद इमरान बैटिंग सेक्शन में, और इससे अच्छी बैट्समैन और उपलब्ध नहीं है फिलहाल, तो आप बिल्कुल इनको ट्राई करके जा सकते हैं। बात करें शहजाद सरवर की, जो कि एक ही मैच खेले थे जिनमें इन्होंने दो ओवर की गेंदबाजी किए थे, बाकी मैचेस में इनको खेलने का मौका नहीं मिला, सातवां नंबर ओवर डाले थे, अगर खेलते हैं तो आप इनको ट्राई कर सकते हैं। बात करें जावेद महास की, ये बॉलिंग किए थे क्योंकि मैच वन साइडेड थी इसलिए ये बॉलिंग करने आ गए थे, तो इनको आप चाहे तो इग्नोर कर सकते हैं, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। बात करें हसन जमील की, तो इनके भी कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, ये भी जब वन साइडेड मैच थे तब ये बॉलिंग करने आए थे, बाकी कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। बात करें बिलाल हामिद की, जो कि इनके मेन बॉलर के टाइप के हैं, आपको एक ओवर डेथ में देंगे, एक ओवर ओपनिंग में देंगे, तो बिल्कुल आप इनको भी ट्राई करके जा सकते हैं, अच्छे प्लेयर हैं। बात करें जाहिद चीमा की, ये भी इनके मेन बॉलर है, दो एक ओवर ओपन करके देंगे, एक ओवर आपको डेथ में या मिडिल ओवर में करके देंगे, बिल्कुल अच्छे प्लेयर है, बिल्कुल आप इनको भी ट्राई करके जा सकते हैं। बात करें इनके विकेट कीपर की, जो कि इन लोगों से भी नीचे आएंगे, बॉलर से भी नीचे आएंगे, तो आप इनको इग्नोर करके जा सकते हैं। बात कर ले दिलावर हुसैन की, पहला मैच खेले थे जिसमें तीन रन किए थे, बाकी मैचेस में इनको खेलने का मौका नहीं मिला। बात करें अब्दुल हसीब की, जो कि पहले मैच में खेले थे, एक ओवर की गेंदबाजी किए थे, बीस रन दिए थे, बाकी मैचेस में खेलने का मौका नहीं मिला है। तासिर हसन भी एक मैच बीच में खेले थे, बाकी मैचेस में खेलने का मौका नहीं मिला है। फैसल मोहम्मद जो कि लास्ट के दो मैचेस खेले थे, आप देख सकते हैं बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, बिल्कुल जी एल एस एल दोनों में आप इनको ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि एक ओवर डेथ में भी डाल रहे हैं और दोनों मैचेस में विकेट चटका है, right hand batsman right arm fast bowling करके देंगे। इनके तरफ दो खिलाड़ी न्यू एड हुए हैं, बिल्कुल आप इनको ट्राई कर सकते हैं। फजाइल हुसैन लेफ्ट हैंड बल्लेबाज, left arm medium left arm medium bowler बहुत ही अच्छे साबित हो सकते हैं। इनके स्टेट्स मेरे पास अवेलेबल है, बट थोड़ा सा डाउट है, वो डाउट क्लियर हो जाएगा तो मैं आपको मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। तो इनको ध्यान रखना, ये खिलाड़ी अच्छे हो सकते हैं, बहुत अच्छा स्टेट्स है मेरे पास, बट मैं प्रोवाइड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि डाउट है थोड़ा सा, वो डाउट क्लियर हो जाएगा, मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। बात कर ले सरवर बिलाल की, right hand batsman, right arm medium, 2015 की ओडीआई की एक रिकॉर्ड मिली है जिसमें 9 मैचेस में उनचालीस रन 9 विकेट, इकोनॉमी 7.48 का रहा है। तो आप ये जान लीजिए ये अच्छी सीरीज है, ये इंपॉर्टेंट सीरीज है, जो जो भी नए प्लेयर ऐड हो रहे हैं वो अच्छे ही खिलाड़ी होंगे, तो इन लोगों का ध्यान रखना है। ये दोनों खिलाड़ी अच्छे साबित हो सकते हैं। जीएल में तो आप बिल्कुल ट्राई करके जा सकते हैं अगर खेले तो, खास करके फजाइल हुसैन का आपको ध्यान रखना है। तो बात कर ले इनके फुल स्टेट्स के, फ्रेश ट्रॉपिकल की पहले जो मैचेस खेले हैं ई सी सी दो, ई सी एस दो हज़ार इक्कीस में, दो हज़ार बाईस टी ट्वेंटी में जेड नकवी का आप पूरा स्टेट देख सकते हैं, आमिर शरीफ का भी फुल स्टेट देख सकते हैं। देख लीजिए कितना अच्छा प्रदर्शन करके आए थे, नेशनल प्लेयर हैं आमिर, आमिर शरीफ। बाकी आप यहाँ पे मोहम्मद इमरान का भी देख सकते हैं। देखिए मैंने बताया था मोहम्मद इमरान आपके लिए अच्छे साबित हो सकते हैं, इस सीज़न कुछ खास नहीं किए हैं, बट ये बॉलिंग भी पार्ट टाइम करते हैं। आप देख लीजिए नाइन्टी सेवन थर्टी गेंदों में भी किए थे, उनतीस बारह गेंदों में किए थे, सैंतीस चौबीस गेंदों में, बट इस साल इनका बल्ला नहीं चला है। 2022 टी ट्वेंटी में भी अच्छा प्रदर्शन करके आए हैं और 2022 डोमेस्टिक टी टेन में भी अच्छा प्रदर्शन है। बिल्कुल आप इनको ट्राई करके जा सकते हैं। जीएल में ये गेम चेंजर का काम करके देंगे, बैटिंग सेक्शन में उपलब्ध है, इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। असीम अली का भी रिकॉर्ड देख सकते हैं, ठीक ठाक सा ही है। इमरान मोहम्मद, एक इमरान मोहम्मद इमरान है, एक इमरान मोहम्मद, तो आपको इम, इमरान मोहम्मद का ध्यान नहीं रखना, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। जावेद महास का भी स्टेट्स अवेलेबल है, हसन जमील का भी स्टेट्स अवेलेबल है, फिदा हुसैन, बिलाल हमीद का भी आप स्टेट्स अवेलेबल है, सिकंदर अब्बास, सुलेमान हाकिमी अगर खेलते हैं तो इनका ध्यान रखना है, अच्छे प्लेयर हैं, अच्छी गेंदबाजी करके आए हैं इसी है 2021 में, अगर खेलते हैं तो इनका ध्यान रखना। बात कर ले जाहिद चीमा की, ये तो खेल ही रहे हैं, इनका भी स्टेट देख सकते हैं। बिलाल हुसैन, अब्दुल हसीफ, शहजाद सरवर, शहजाद हुमायूं जो कि विकेट कीपिंग कर रहे हैं, फैसल मोहम्मद के भी स्टेट्स है, दिलावर हुसैन, हैदर अगर खेलते, हैदर अली खेलते हैं तो इनके स्टेट्स स्टेट्स अवेलेबल है। शोएब अफजा, तसीर हसन के स्टेट्स अवेलेबल हैं, अगर ये खेलते हैं तो आपको टेलीग्राम पे अगर अवेलेबल होता है स्टेट्स तो आपको अपडेट कर दिया जाएगा। तो मैंने यहाँ पे आपको सारे प्लेयर के स्टेट दिखा दिए हैं। अब चलते हैं सीधे Dream11 पे, जहाँ पे अपनी डेमो टीम, मैं अपनी डेमो टीम दिखाऊंगा। तो फिलहाल के लिए हमारी डेमो टीम ये है, आप देख सकते हैं हमारी डेमो टीम में कैप्टनसी ए शरीफ को गई है, वॉइस कैप्टनसी हमारी एम लाल के साथ गई है। आप बिल्कुल चेंजेस कर सकते हैं, मैं कभी नहीं कहता कि आप मेरी टीम का ही कॉपी करें, बिल्कुल आप जो चाहे चेंजेस कर सकते हैं। बाकी फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दी जाएगी, ये हमारी फाइनल टीम कभी नहीं रहती। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो सबसे पहले आप चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, टेलीग्राम से जुड़ जाइए, लाइक कर दीजिए, कमेंट भी कर सकते हैं। अगर आप पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो उम्मीद करता हूँ कि मैं आपको अच्छी तरीके से समझा पाया हूँ। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। बिल्कुल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।